सुबह दस बजे से लेके ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूँ आप सबके सामने। आज जिनकी कुंडली है, नाम है इनका जीतेश जोशी। 6 फरवरी उन्नीस सौ संतानवे, पंद्रह बज के चालीस मिनट, संबलपुर, उड़ीसा। अब इसी आ, कुंडली को अगर हम देखते हैं तो ये मिथुन लग्न की कुंडली बनती है, लेकिन लग्न के अधिपति अष्टम में आपको दिख रहे हैं, पर वस्तुतः यहाँ पे खाली सूर्य ही यहाँ बैठे हैं, बाकी के सारे ग्रह सप्तम में आ जा रहे हैं, तो घबराने की बात नहीं है। शनि मंगल राहु केतु में राहु जो है वो पीछे चले जाते हैं, केतु यहाँ पे धार्मिक बनाते हैं। यहाँ पे सूर्य बैठे हैं, आत्मविश्वास को बल देना जरूरी है। और वास्तव में गुरु, शुक्र, चंद्रमा और बुध, इन सब का प्रभाव लग्न पे जा रहा है। आप खुद को पहले एक तरीके में तराशो खुद को, क्योंकि अभी राहु में शनि चल रहे हैं और ये बड़ा कंफ्यूज करते हैं, क्योंकि मिथुन लग्न की कुंडली के लिए शनि अष्टमेश भी तो होते हैं। एक नवें और अष्टम, ये दोनों भाव के अधिपति होने के कारण उनको भाग्येश होने के साथ साथ अष्टम भाव के अधिपति होने का दोष लग जाता है। इस वजह से ही आपकी कुंडली में अगर आपने ये पूछा है कि किस क्षेत्र में जाऊँ, तो अभी आपकी कुंडली में 2026 तक बड़ा अच्छा है योग नौकरी के लिए प्रयास करने का, क्योंकि अभी बुध आए नहीं है अंतर में और राहु की दशा है और ये दशा अभी 2033 तक चलेगी। एक लाजवर्त सबसे पहले धारण करिए, गणेश जी के मंत्रों का जप करिए। आपकी कुंडली में धन भाव के अधिपति चंद्रमा जा करके अपने भाव से पंचमस्त का फल कर रहे हैं, यानी कि वो अभी आपकी कुंडली में मकर राशि का निर्माण कर रहे हैं, लेकिन वो वास्तव में होते हैं धन भाव के अधिपति। अपने भाव से पंचमस्त का फल करेंगे। आय है, क्योंकि आय का अधिपति मंगल भी जन्म कुंडली में महाभाग्यशाली योग लगा रहे हैं, लेकिन ये कलह का वातावरण भी बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ के अधिपति भी अष्टम में दिख रहे हैं, लेकिन वो यहाँ का फल कर रहे हैं। तो सूर्य जो है वो अष्टम में बैठा, मित्र अच्छे बनाइए, गलत और निंदनीय नहीं। शनि मंगल राहु केतु का प्रभाव जन्म कुंडली के अगर केंद्र में हो और सारे के सारे ग्रह अगर अपने आप को स्थापित कर रहे हो अष्टम स्थान में, तो व्यक्ति को अपने जन्म स्थान से दूर जाकर के प्रयास ज्यादा जरूरी करना चाहिए। जन्म कुंडली में चंद्रमा की स्थिति अगर धनु राशि का निर्माण करती हो, मकर राशि का निर्माण करती हो, तो व्यक्ति का जीवन वैराग्य से युक्त हो जाता है। और वैसे भी एक बात बताऊँ तो आपने अगर व्यवसाय का पूछा है और षडबल के बल को देख करके नवमांश में अगर जरा देखिए तो सूर्य भी केतु के राहु के प्रभाव में आ रहे हैं। मंगल शुक्र बारह में दाम्पत्य मिला करके हो, विवाह मिला करके हो, इच्छा पूर्ति की स्तुति है, लेकिन कुछ दिन के बाद, देर के बाद। ऐसा इसलिए क्योंकि चंद्रमा जो आपकी कुंडली में बैठा है वो उत्तराषाढ़ा का बैठा है, तो थोड़े से विलंब के बाद स्थिति बनती है। वैसे मकर लग्न की कुंडली या मिथुन लग्न की कुंडली अगर बनती हो तो यहाँ पे गुरु बहुत अच्छे नहीं होते, क्योंकि उनकी दूसरी राशि जन्म कुंडली में यदि स्वाभाविक लग्न है, दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं।
धनु लग्न, मिथुन लग्न, कन्या राशि, मिथुन राशि, ये द्विस्वाभाविक राशियां होती हैं और ये लग्न होते हैं। तो लग्न के अधिपति अगर लग्न को देख करके भी परिणाम करें या अष्टमी में भी बैठ जाएं तो थोड़ी सी समस्या जरूर दे देते हैं। इस वजह से खुद को संतुलित करना जरूरी है। और अभी आप एक अच्छे वक्त से गुजर भी नहीं रहे हो, क्योंकि राहु लग्न में केंद्र में ही बैठा है, कन्या का बैठा है और यहां से बैठ करके वो जिस भाव में बैठा है उसको और भाव को भी दोनों को प्रभावित कर रहा है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति के जीवन में समस्याएं डालते की स्थिति समस्याओं में जाने का प्रभाव दिखता है, क्योंकि राहु अगर यहां बैठ जाते तो ठीक होती बात, लेकिन वो बैठे हैं यहां उलट, इस वजह से गड़बड़ है। घर के और परिवार के माता पिता के स्वास्थ्य का, उनके साथ संबंधों को अच्छा विकसित करने का प्रभाव दिखा रहा है, क्योंकि मंगल और राहु का प्रभाव यहां पे थोड़ा कमजोर देख रहा हूं। व्यक्ति को कोई भी चीज मिलती है तो थोड़े विलंब से भी मिलती है। ऐसे पैतृक संपत्ति का भाव आपकी कुंडली में ठीक देख रहा हूं, वहां से कोई समस्या नहीं है। पिता भाव में शनि और केतु का प्रभाव है, उनके स्वास्थ्य को लेकर के किसी भी तरीके से नाफरमानी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जन्म कुंडली के अगर नवमांश चार्ट की बात करते हैं तो गुरु चंद्रमा का एक साथ बैठना ये बहुत अच्छी बात है। जन्म कुंडली के चतुर्थ स्थान में सूर्य का स्वग्रही होकर के बैठना ये अच्छी बात है। यहां भी सूर्य मकर राशि के बैठे हैं और यहां पे राहु की दृष्टि जा रही है। आत्मविश्वास को और पिता को स्वास्थ्य में लाभ की स्थिति में रखने की जिम्मेदारी आपके ही ऊपर होगी। उसके बाद जरा वो गौर करिए तो बुध भाग्य भाव में बैठे हैं, दस नंबर के अधिपति जन्म कुंडली में शनि जाकर के जन्म कुंडली में उच्च के हो रहे हैं और इस कुंडली में शनि और मंगल या नवमांश में भी अगर मैं देख रहा हूं तो ऐसी स्थिति, या दशमांश कुंडली की भी अगर चर्चा मैं करता हूं तो लग्न का अधिपति लग्न में बैठा है। आपका कैरियर अभी ग्रोथ नहीं कर रहा है, पर दरअसल वो अभी कर सकता है। आप मेहनत कर लो, क्योंकि ये कुंडली कार्मिक ज्यादा सिद्ध हो रही है। सारे ग्रह मृतप्राय या वृद्ध की अवस्था में बैठे हैं। सूर्य कमजोर हो रहा है अष्टम में जाकर के, गुरु कमजोर हो रहे हैं अष्टम में जाकर के, क्योंकि वास्तव में वो नीच के भी तो हैं। राशि का अधिपति शनि जो है वो अष्टमेश लग्न में परिवर्तन कर रहा है, तो यहाँ पे परिवर्तन योग बन रहा है, पर फिर भी भाव ठीक नहीं है। लेकिन बड़ी गनीमत है कि व्यक्ति की कुंडली में सूर्य को छोड़ करके बाकी के सारे ग्रह यहाँ आ रहे हैं। दशमांश कुंडली में चंद्रमा बैठा है, खुद का व्यवसाय करना ज्यादा बढ़िया रहेगा किसी प्राइवेट नौकरी को करने से। अगर पिता के साथ जुड़ करके अगर कोई काम करना चाहते हो तो कर सकते हैं, अगर खुद का काम करना चाहते हो तो दशाओं के आधार पर व्यवसाय का चयन होता है, महादशा के आधार पर व्यवसाय का चयन होता है। पर आपकी कुंडली में शनि और मंगल से संबंधित या फिर जन्म कुंडली के इस आधार पर व्यक्ति अगर खुद का कोई भी काम करे तो चलेगा, पर वस्तुतः उसमें हार्डवेयर और कंस्ट्रक्शन से संबंधित क्षेत्रों में व्यक्ति को लाभ ज्यादा होते देख रहा हूं। ट्रांसपोर्ट आदि के क्षेत्र में व्यक्ति को लाभ होते ज्यादा देख रहा हूं। कम्युनिकेशन और संचार के क्षेत्र में व्यक्ति को लाभ होते ज्यादा देख रहा हूं। ये सब स्थितियां बनती हैं। आपकी कुंडली खराब नहीं है, वो कमजोर इस वजह से हो रही है क्योंकि सूर्य को मैं थोड़ा कमजोर देख रहा हूं, गुरु को थोड़ा कमजोर देख रहा हूं और शनि मंगल राहु केतु, आप बाहर ही निकलो, यहां से निकलोगे उतना ही ज्यादा आपकी कुंडली में लाभ की स्थिति देख रहा हूं। अब एक बात और बता देता हूं, आपकी कुंडली में 2033 तक अभी राहु की दशा चलेगी, तब तक के लिए गणेश जी को संभाल, संभालना होगा और आपको अपनी पगड़ी उन्हीं के चरण में रखनी होगी। उनके मंत्रों का जप, किसी भी देव प्रतिमा का दर्शन, और अगर कुछ भी सूझ नहीं रहा है ना तो एक बात बताऊं, एक बात बताता हूं, एक बार मुझे संपर्क कर लीजिएगा, आपको व्हाट्सएप पे एक उपाय बता दूंगा, वो कर लोगे आनंद आ जाएगा। तब तक के लिए नमस्कार करता हूं।